नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हो अपना टेस्टेड यूट्यूब चैनल। तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी खबर लेकर आया हूं MP board exam 2021 को लेकर। जैसे कि मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सभी लोगों को मालूम चल ही चुका है कि MP board 10वीं के एग्जाम अब नहीं होने वाले। इसमें किस प्रकार से आपको प्रमोशन मिलेगा, कैसे आप लोगों का रिजल्ट तैयार होगा, उसको लेकर लगातार आप लोगों की चर्चाएं जारी हैं। जिसके अंतर्गत एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आई है, जिसमें मालूम चला है कि MP board 10वीं वाले छात्रों के तिमाही और छमाही के आधार पर रिजल्ट बन सकता है। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले जो आप लोगों को खबर मिली थी उसके अंतर्गत हाफ ईयरली एग्जामिनेशन और रिवीजन टेस्ट के आधार पर रिजल्ट तैयार करने की मांग की गई थी। लेकिन यहाँ पर दोस्तों समस्या ये आई है कि काफ़ी सारे स्कूलों में जो एग्जामिनेशन है, रिवीजन टेस्ट के एग्जामिनेशन कराए नहीं गए हैं। कुछ स्कूलों में छात्रों के जो हाफ ईयरली एग्जामिनेशन है वो संपन्न नहीं हो पाए हैं, जिसके तहत दोस्तों वो वाला जो मीटिंग थी, वो वाला जो फैसला था, उस पर सरकार अड़िग नहीं रह पाई। लेकिन दोस्तों इसी बीच एक और खबर निकल के सामने आई है, जिसके अंतर्गत तिमाही और छमाही के आधार पर रिजल्ट तैयार करने की बात जारी है। इसके ऊपर पूरी खबर मैं आपको सुनाऊंगा, तो आपसे गुजारिश होगा वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी न्यूज मालूम चल सके। फिलहाल दोस्तों आपको एक बात और भी बता दूं, प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की भी आप लोगों की जो डेट है वो आप लोगों के लिए रद्द कर दी गई है। आगे आने वाले समय में दोबारा से आप लोगों की नई डेट घोषित की जाएगी, जिसके आधार पर आप लोगों के प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन कराए जाएंगे। फिलहाल आप लोगों के प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन नहीं होंगे, 10वीं के एग्जामिनेशन नहीं होंगे, 12वीं के एग्जामिनेशन के ऊपर बात चल रही है कि ऑनलाइन होना है या फिर आप लोगों का ऑफलाइन होना है, उसके ऊपर अभी तो कोई फैसला नहीं लिया गया। लगातार मीटिंगें आप लोगों की वर्चुअल मीटिंग चल रही है, जिसके अंतर्गत जो भी फैसला आएगा आपको हम सूचित कर देंगे। फिलहाल की बड़ी खबर यह है, 10वीं के रिजल्ट तिमाही और छमाही के आधार पर तैयार किया जा सकता है, जिसके लिए सरकार कभी भी फैसला सुना सकती है। एक बहुत ही बड़ी खबर, तो आपसे गुजारिश होगा वीडियो को तुरंत लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें, जितना हो सके शेयर कर दीजिए दोस्तों, सभी लोगों को अपडेट मिलना चाहिए। और एक बात की घोषणा और होगी कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लें, वीडियो को जितना हो सके फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिए। लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, भोपाल की ओर से न्यूज़ निकल के सामने आई है, जिसके अंतर्गत 12वीं की परीक्षाएं और भी टाली जाने वाली हैं, यानी कि 12वीं की डेट दोबारा से अब बढ़ाई जाएगी। 10वीं का रिजल्ट तिमाही छमाही की परीक्षा के मूल्यांकन पर आधार पर आप लोगों का जो रिजल्ट है वो बनने की जो बात है वो सामने आई है, जिसके अंतर्गत प्रदेश में 20 लाख से ज़्यादा छात्रों का भविष्य अधर में लटका है। स्कूल शिक्षा विभाग जल्द ही इस बारे में फैसला लेने वाला है। सीबीएसई के आधार पर स्कूल शिक्षा विभाग ने MP board की 10वीं की परीक्षाओं को रद्द करना करने का मन तो बना लिया है, लेकिन रिजल्ट के फॉर्मेट पर फैसला बाकी है। सीबीएसई बोर्ड वाले छात्रों को जो मासिक टेस्ट है उसके आधार पर रिजल्ट बनाया जा रहा है। वहीं MP board के तिमाही और छमाही परीक्षाओं के आधार पर रिजल्ट बनने पर विचार किया जा रहा है। छात्रों के पिछले साल के परिणाम को भी मूल्यांकन में शामिल किया जा सकता है। यहाँ पर बोला है, हाल ही में विभाग ने प्रतियोगी यानी प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन वो भी स्थगित कर दिया। सरकार मानती है कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण के ऐसे हालात नहीं है कि 12वीं की परीक्षा ली जाए। ऐसे में छात्रों को अभी भी इंतजार करना होगा। यदि कोरोना की स्थिति में सुधार होता है तो परीक्षा और आगे बढ़ाई जाएंगी। यदि आप लोगों की सरकार जून तक ले जाती है तो ही आप लोगों की सर <clears throat> यहाँ अभी सरकार ने तक जून तक के लिए स्थगित की है। यहाँ पे दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर स्थिति नॉर्मल होती है तो ही आप लोगों की एग्जामिनेशन कराई जाएगी, अन्यथा आप लोगों के भी यहाँ पे प्रमोशन के जो चांसेस है वो बारहवीं वालों के लिए बढ़ जाएंगे। लेकिन दसवीं वालों के लिए एक बड़ी खबर है कि तिमाही और छमाही के आधार पर सरकार विचार कर रही है कि रिजल्ट तैयार हो सकता है या फिर नहीं। इसी बीच मैं आपको एक न्यूज़पेपर की कटिंग और भी दिखाना चाहूँगा। तो दोस्तों ये आप लोगों की एक और खबर सामने निकल कर आई है, जिसमें भोपाल की ओर से बोला गया है कि दसवीं में जनरल प्रमोशन नहीं मिलेगा। जनरल प्रमोशन का मतलब दोस्तों आपको डायरेक्ट पास नहीं किया जाएगा, बल्कि आंतरिक मूल्यांकन और असेसमेंट के आधार पर आप लोगों के मार्क्स तैयार होंगे, उसके आधार पर रिजल्ट तैयार होगा। यहाँ पे दोस्तों जो भी दसवीं वाले जो छात्र हैं उनको लेकर सरकार का बड़ा फैसला है। यहाँ पे बोला गया है राज्य मंत्री जो हैं अपने, उन्होंने भास्कर जो न्यूज़पेपर है दैनिक भास्कर, उनसे बातचीत करके बताया है कि सोमवार या मंगलवार को बैठक लेकर इसका निर्णय कर दिया जाएगा। तो दोस्तों देखना यह होगा आने वाले समय में आप लोगों के बैठक में क्या फैसला लिया जाता है, यानी कि कुल मिलाकर आप लोगों के एग्जाम नहीं होंगे, ये बात आप लोगों की कंफर्म हो चुकी है। तो दोस्तों आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहें, आप दसवीं वाले छात्रों के एग्जाम नहीं होने वाले। सिर्फ दसवीं वाले एग्जामिनेशन के लिए जो रिजल्ट है वो तैयार हो रहा है। किस आधार पर तैयार होगा ये अभी तक तैयार नहीं हो पाया है। क्या आंतरिक मूल्यांकन पर तैयार होगा, क्या आप लोगों के तिमाही छमाही पर तैयार होगा, इन चीज़ों पर अटकलें अभी भी बनी हुई हैं। लेकिन दोस्तों ये सारे आप लोगों के ऑप्शन हैं जो सरकार के पास हैं। देखना ये होगा सरकार को क्या ऑप्शन अच्छा लगता है जिसके तहत सभी छात्रों को फायदा हो, किसी को भी नुकसान ना हो। आने वाले समय में दोस्तों जैसे ही कोई अपडेट आएगा हम आपको बता ही देंगे। गुजारिश होगा जुड़े रहें हमारे साथ ताकि आपको पूरे अपडेट्स ऐसे ही प्राप्त होते रहें। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए।